बाड़ी के सचिन तेंदुलकर कहे जाने वाले क्रिकेटर हर्षराज ने लिया संन्यास। बाड़ी से खेल जगत की प्रमुख खबर। कस्बा के दिग्गज क्रिकेटर खिलाड़ी हर्षराज पचौरी ने आज क्रिकेट से संन्यास ले लिया। महाराणा प्रताप क्रिकेट प्रतियोगिता में आज खेले गए दो मैच, दोनों मैचों में हर्षराज पचौरी की टीम ने शानदार विजय प्राप्त की। इस अवसर पर उपस्थित नए और पुराने खिलाड़ियों ने उनका जोरदार स्वागत किया। स्थानीय विधायक गिरिराज सिंह मलिंगा ने साफा बांधकर एवं ट्रॉफी देकर उनका अभिनंदन किया। क्रिकेट खिलाड़ी प्रमोद मुदगल, धीरज चंसोरिया, जहूर खान, क्रिकेट आयोजक श्याम रॉय, ब्रजेश परमार, सौरभ परमार, गौरव परमार सहित अनेक लोगों ने हर्षराज के संन्यास लेने पर उन्हें शुभकामनाएं दी। नए खिलाड़ियों ने उम्मीद की कि हर्षराज नए खिलाड़ियों को प्रशिक्षण देते रहेंगे। बाड़ी से वरिष्ठ पत्रकार प्रमोद मुदगल की खास रिपोर्ट।
मुझे इस बात की खुशी है कि आज फाइनल भी मेरी दोनों टीमें जीती और मेरा आज प्रदर्शन भी काफी अच्छा रहा। और धन्यवाद देने के लिए बहुत लंबी लिस्ट है। छोटे प्लेयर, बड़े प्लेयर, आयोजक श्याम राय, गौरव परमार, सौरभ परमार और हमारी टीम के सादाब खान, पप्पू और पुराने प्लेयरों में मेरी टीम के प्रिंस क्लब के थे प्रमोद मुदगल जी, धीरज चंसोरिया जी। उससे पहले मैं खेलता था आजाद क्लब में, जब पुष्पेंद्र शर्मा जी के साथ में खेला था, सबसे पहले उन्होंने ही चांस दिया था। उसके बाद मैंने सब जगह क्रिकेट खेली, काफी लंबा अनुभव रहा, बहुत अच्छा अनुभव रहा। आज का जितना मुझे प्यार मिला इसका मुझे।
पुलिस संरक्षण में हाईकोर्ट स्टे की अवहेलना। सैपऊ से खास खबर। पुश्तैनी जमीन पर हाईकोर्ट का स्टे होने के बावजूद मैं पुलिस जाब्ते के हो रहा है अवैध निर्माण कार्य। बाड़ी रोड सैपऊ पर सेठ बहादुर गर्ग निवासी गर्ल कॉलोनी सैपऊ द्वारा स्थानीय थाना पुलिस के संरक्षण में जबरन निर्माण कार्य किया जा रहा है, जबकि जमीन के पुश्तैनी मालिक के सामान को वहाँ से हटाकर नष्ट कर दिया गया। पीड़ित व्यक्ति भगवती शर्मा द्वारा जिला कलेक्टर धौलपुर को ज्ञापन देकर अपनी समस्या से अवगत कराया।
जिस सैपऊ के आवासीय भूभाग पर हाईकोर्ट से स्टे होने के बावजूद पुलिस जाब्ता सैपऊ द्वारा जबरन अतिक्रमण किया जा रहा है और सेठ बहादुर से मिलके और उनके सारे सामान को नष्ट भ्रष्ट कर दिया है और इस वजह से हम यहाँ पे ये स्टे देने के वो कार्रवाई के लिए कलेक्टर साहब के सामने आए हुए हैं। जे कलेक्टर साहब को आवेदन हम पेश कर रहे हैं।
ये अतिक्रमण कौन करवा रहा है वकील साहब?
ये सेठ वो।
कस्बा के प्रमुख व्यवसायी राकेश गर्ग का निधन, बाड़ी की दुखद खबर। कस्बा में स्थित मथुरा पैलेस मैरिज होम के मालिक राकेश कुमार गर्ग का लंबी बीमारी के बाद गत दिवस जयपुर में चिकित्सा के दौरान निधन हो गया। वह कैंसर से पीड़ित थे। आज सुबह तुलसीवन मुक्तिधाम में उनका अंतिम संस्कार कर दिया गया। भारतीय जनता पार्टी बाड़ी इकाई के नगर अध्यक्ष रहे प्रमुख व्यापारी राकेश कुमार गर्ग के निधन पर विभिन्न जनों ने श्रद्धांजलि दी। विधायक गिर्राज सिंह मलिंगा, पार्षद हरिदेव शर्मा, चेयरमैन प्रतिनिधि होतम सिंह जाटव, विशेषज्ञ डॉक्टर सुरेश मंगल, भाजपा के जिला अध्यक्ष श्रवण कुमार वर्मा, बॉबी सिंह परमार, बालो सरपंच, पत्रकार श्री भगवान शर्मा, भव्य वसुंधरा परिवार एवं संपादक गोपेश पचौरी आदि ने श्रद्धांजलि दी। अतिरिक्त पुलिस आयुक्त कमिश्नरेट जयपुर के साथ हुई घटना की जांच एसपी करौली करेंगे। भरतपुर से खास खबर। गत 4 फरवरी की रात्रि में जयपुर आगरा हाईवे पर थाना सेवर क्षेत्र में आयुक्तालय जयपुर से धौलपुर आ रहे राजेंद्र प्रसाद खौत अतिरिक्त पुलिस आयुक्त जयपुर के साथ अभद्र व्यवहार की घटना की जांच पहले अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक भरतपुर के द्वारा की जा रही थी। अब आईजी प्रसन्न कुमार खमेसरा द्वारा उन्हें हटाकर उनके स्थान पर करौली के पुलिस अधीक्षक मृदुल कच्छावा को जांच की जिम्मेदारी सौंपी गई है। बाड़ी विधायक मलिंगा का किया स्वागत सम्मान। बाड़ी से खास खबर। तहसील क्षेत्र की ग्राम पंचायत धीमरी में सरपंच देवेश कुशवाहा एवं समाजसेवी डॉक्टर राजेंद्र कुशवाहा के सानिध्य में बाड़ी विधायक गिर्राज सिंह मलिंगा का स्वागत सम्मान आयोजित किया गया। वहीं सम्मान समारोह में पहुंचे विधायक मलिंगा ने सभी उपस्थित महानुभावों का आभार व्यक्त किया एवं क्षेत्र की समस्याओं के बारे में जानकारी ली। ग्रामीणों एवं विद्यालय के प्रधानाध्यापक की तरफ से विधायक मलिंगा को क्षेत्र की समस्याओं के बारे में ज्ञापन देकर अवगत कराया गया। वहीं विधायक ने क्षेत्र की समस्याओं को जल्द से जल्द पूरा करने की बात कही। इस अवसर पर समाज सेवी doctor Rajendra Kushwaha, lab technician Brajesh Kumar Kushwaha, sarpanch Devesh Kushwaha, Laxmikant Munshi, Lakhan, Jaisingh, Munna सहित काफी संख्या में लोग मौजूद रहे। 6 फरवरी को भव्य वसुंधरा न्यूज चैनल पर लगी खबर का असर, पानी की बर्बादी रोकी गई। सरमथुरा से खास खबर। आखिर बरसों से सरमथुरा में पाइपलाइन लीकेज होने से व्यर्थ बह रहे रोजाना हजारों लीटर पेयजल की बर्बादी को रविवार को कर्मचारियों के द्वारा रोक दिया गया। लेकिन वर्षों से इसीलिए पाइप के लीकेज को नहीं पकड़ पाया प्रशासन, क्योंकि गरीबों के लिए पेयजल की कोई चिंता नहीं थी। लेकिन हमने जब सरमथुरा से संवाददाता संजय मीणा ने खबर को BBN RAJSTHAN चैनल पर खबर दिखाने के बाद जलदाय विभाग का प्रशासन अलर्ट मोड पर आ गया। तब जाकर प्रशासन की नींद खुली और प्रशासन ने आनन फानन में निर्देश दिए और पाइप की लीकेज से बरसों से निकल रहे पेयजल पानी की बर्बादी को रोका गया। सरमथुरा से संजय मीणा एवं काना खिदरपुरिया की रिपोर्ट।
क्षेत्र से बकाया बिजली बिल की वसूली का अभियान तेज। सरमथुरा की खास खबर। उपखंड में डिस्कॉम द्वारा बकायादारों के खिलाफ वसूली करने की कवायद तेज कर दी गई है। रविवार को डिस्कॉम ने बकायादारों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए दो गाँव से चार लाख की बकाया वसूली पर दो ट्रांसफार्मर खोले। कनिष्ठ अभियंता मयंक भार्गव ने बताया कि सब डिवीजन के अंतर्गत झाला गाँव से पचास हजार के बकाया पाँच केवीए का एक ट्रांसफार्मर, लीलौठी से तीन पॉइंट पाँच लाख के बकाया पर दस केवीए का एक ट्रांसफार्मर खोला गया। डिस्कॉम की कार्रवाई से बकायादारों में हड़कंप मच गया है। जेईएन भार्गव ने बताया कि वित्तीय वर्ष की समाप्ति में दो माह बाकी हैं, जिसके कारण राजस्व लक्ष्य की पूर्ति करने के लिए डिस्कॉम द्वारा बकायादारों के खिलाफ अभियान शुरू कर दिया गया है। डिस्कॉम द्वारा उपभोक्ताओं को कई बार रिमाइंडर भेजकर बकाया बिलों की राशि जमा करने की अपील की गई, लेकिन डिफॉल्टर उपभोक्ताओं पर अपील का कोई असर नहीं हुआ। भार्गव ने बताया कि जिन उपभोक्ताओं पर विद्युत राशि बकाया है, ऐसे उपभोक्ताओं की संपत्ति कुर्क कर बकाया बिल की राशि वसूल की जाएगी। उन्होंने बताया कि डिस्कॉम अधिकारियों का लक्ष्य बिजली छीजत को 15 प्रतिशत पर लाना है। कार्रवाई टीम में नंद किशोर शर्मा, जगन्नाथ मीणा, दिनेश मीणा व सियाराम मौजूद रहे। पार्षदों एवं नगर पालिका प्रशासन के मध्य हुआ क्रिकेट मैच, पालिका प्रशासन ने जीत दर्ज की। बाड़ी से खेल जगत की प्रमुख खबर। बांके बिहारी क्रिकेट टूर्नामेंट में खेले गए आज के मैच में नगर पालिका प्रशासन की टीम ने शानदार जीत दर्ज की। मैच में आज प्रशासन की तरफ से अधिशासी अधिकारी विजय प्रताप सिंह राठौर की जगह कनिष्ठ अभियंता दीपक गोयल ने कप्तान की जिम्मेदारी से निभाई। टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए प्रशासन की तरफ से शानदार प्रदर्शन करते हुए 104 रन बनाए और पार्षदों की टीम को 105 रनों का लक्ष्य दिया। पार्षद टीम के कप्तान योगेश मंगल ने लक्ष्य को पीछा करने के लिए ओपनिंग में बदलाव किया, लेकिन प्रशासन की तरफ से शानदार गेंदबाजी के चलते सब व्यर्थ गया। प्रशासन की तरफ शानदार गेंदबाजी करने वाले जोगेंद्र सिंह मीणा व ब्रजेश परमार ने तीन-तीन विकेट लिए, जिसमें जोगेंद्र मीणा की हैट्रिक भी शामिल है। शानदार गेंदबाजी के चलते man of the match Brajesh Parmar को दिया गया। प्रशासन की तरफ से सीताराम शर्मा ने शानदार फील्डिंग की। इस मौके पर प्रशासन की तरफ से कप्तान दीपक गोयल, उप कप्तान ब्रजेश परमार, संदीप शर्मा, शिवशंकर पचौरी, मैक्स शर्मा, जोगेंद्र मीणा, पुष्पेंद्र, मनीष शर्मा, तपेश विधूड़ी, धर्मेंद्र शिवहरे, गोविंद यादव, निखिल यादव, सीताराम शर्मा, सुमित तिवारी, मनु विधूड़ी, अंकित कुमार, अमित शुक्ला, रामकुमार कोहली आदि मौजूद रहे। अवैध कट्टा रखने की धरपकड़ जारी। बसेड़ी की प्रमुख खबर।
जिला पुलिस द्वारा चलाए जा रहे अभियान के अंतर्गत जिले में अवैध हथियारों की धरपकड़ जारी है। बसेड़ी थाना पुलिस ने दो व्यक्तियों को अलग अलग स्थानों से एक एक अवैध देसी कट्टा एवं एक एक जिंदा कारतूस के साथ गिरफ्तार किया है। एक अन्य घटना में धौलपुर शहर के ग्रैंड इन मोहल्ला में तीन फरवरी को अपनी छत से कट्टा दिखाकर धमकाने वाले व्यक्ति को अवैध देसी कट्टा 315 बोर एवं दो जिंदा कारतूसों के साथ गिरफ्तार किया है। इसी प्रकार मनिया थाना पुलिस ने फायरिंग की झूठी सूचना देने वाले व्यक्ति को अवैध कट्टे के साथ गिरफ्तार किया है। सात जुआरी गिरफ्तार, छियालीस हजार एक सौ बीस रुपये जब्त। धौलपुर से क्राइम की खबर। मनिया थाना पुलिस के थाना अध्यक्ष सुमन कुमार ने बताया कि आज सेड़ माता मंदिर के पास से सात जुआरियों को गिरफ्तार किया गया है। लोधी मोहल्ले के निवासी हैं सभी आरोपी। गिरफ्तार लोगों से छियालीस हजार एक सौ बीस रुपये बरामद किए गए हैं। पाँच दिवसीय प्रशिक्षण शिविर का शुभारंभ। राजाखेड़ा की खास खबर। पंचायत समिति के सभागार में इंदिरा गांधी पंचायती राज एवं ग्रामीण विकास संस्थान जयपुर आदेशों की पालना में ग्राम विकास अधिकारियों एवं सरपंच गणों का संयुक्त आमुखीकरण पाँच दिवसीय प्रशिक्षण का शुभारंभ विकास अधिकारी पंचायत समिति राजाखेड़ा राकेश सिंघल द्वारा दीप प्रज्वलन एवं सरस्वती के चित्र पर माल्यार्पण कर किया गया। प्रशिक्षण के उद्घाटन सत्र में विकास अधिकारी द्वारा सभी सरपंच एवं ग्राम विकास अधिकारियों को संबोधित करते हुए कहा कि हमें अपने नैतिक कर्तव्य एवं अधिकारों के प्रति सजग होकर ग्राम पंचायत के विकास के लिए कार्य करने की सख्त आवश्यकता है। इस अवसर पर दक्ष प्रशिक्षक प्रमोद कुमार शर्मा ने सभी महिला एवं पुरुष सरपंचों से प्रशिक्षण को तन्मयता से लेकर अपनी ग्राम पंचायत के प्रत्येक व्यक्ति को सरकार की सभी फ्लैगशिप योजनाओं का लाभ दिलाने का आग्रह किया। इस अवसर पर दक्ष प्रशिक्षक संजीव चौहान, रामसेवक सिंह एवं रामदीन सिंह गुर्जर, ग्राम विकास अधिकारी के के तोमर सहित सरपंच संघ के अध्यक्ष गंगा सिंह सहित समस्त सचिव एवं सरपंच गण उपस्थित रहे। राजाखेड़ा से बुद्ध सिंह उदैनिया की रिपोर्ट। विधायक ने किया विद्यालय के दो कमरों का लोकार्पण। राजाखेड़ा से खास खबर। विधानसभा के ग्राम पंचायत हिनौता के राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय फूलपुर में दो कमरों का लोकार्पण माननीय विधायक रोहित बोरा जी के द्वारा किया गया और उन्होंने विधायक की चार दीवारी और सभी बच्चों के लिए ट्रैक सूट की घोषणा की और फूलपुर ग्राम के लिए एक पानी की टंकी और कहा कि यह कार्य जल्दी ही पूरे किए जाएंगे। इस मौके पर धौलपुर के पूर्व प्रधान देवेंद्र प्रताप जादौन, हिनौता सरपंच प्रताप कुशवाहा ने कहा, ग्राम पंचायत में विकास की कोई कमी नहीं आने दी जाएगी। कांग्रेस के ब्लॉक अध्यक्ष सुरेश कुशवाहा, प्राचार्य रामसेवक, शिवशंकर शर्मा, मंगल सिंह, चंद्रपाल अतर सिंह, नाहर सिंह, सियाराम पोसवाल, विशंभर पोसवाल, अनिल त्यागी, गीताराम त्यागी, श्री राम, समस्त स्टाफ एवं सैकड़ों ग्रामीण उपस्थित रहे।